अक्तूबर मासिक राशिफल दो हजार बाईस ग्रोहों की चाल में बड़ा बदलाब हेल्थ और वेल्थ कैसी रहेगी संबंधों में आएगी कितनी मेठाद क्या पाएंगे और क्या खोएंगे कितना कमाएंगे और कितना जोड़ेंगे भाग्य के बल पर क्या क्या पाएंगे देखे सिर्फ धर्म ग्यार पर नमस्कार धर्म ग्यांगी खास पेशकर्ष मासिक राशिफल 2022 में एक बाफे मैं कवितराना और अचारे मेंक्षमा जी आप सभी का स्वाधत करते हैं धन्यवार कवितरी सभी धर्शिफों को साधा नमस्कार तो इसवार भी हम आपको बताएंगे कि अक्टूबर यान कि ये आने वाला एक महिना आप लोगों के जीवन में कितना बड़ा बड़ा और कितना बड़ा परिवर्ता लेकर आ रहा है आज हम बात कर रहे हैं धनुराशी वाले जातकों के बारे में आपको बताएंगे कि ग्रह नक्षत्रों की बदलती चाल में जो बदलाव है वो बदलाव किस प्रकार आपकी सिहत में, आपके कामकारुबार में, आपके आर्थिक पक्ष्मिय और रिष्टों में भी देखने को मिल सकता है क्या कुछ आप हासल कर पाएंगे इस महीने, भागे के सितारों के बल पर भी क्या कुछ आप पाएंगे इस महीने, हर पहलू पर हम हमेशे की तरह इस वीडियो में भी बात करेंगे, लेकिन आईए सबसे पहले, शुरुवात हम यहीं से कर लेते हैं, ग्रह नक्षत्रों की स राहत बड़ी खबर रहेंगी और जैसे समय बीतेगा, वधन की साड़े सथी भी उत्रेगी और राहत बड़ी खबर बिंद के लिए रहेगी तो देखिये पहले भाव में आपके कोई ग्रह नहीं है, दूसरे भाव में शैणी है, तीसरा भाव खाली है, चतूरत भाव में गुरु बैठें बहुत सुन्दर योग है पंचम भाव में राहूए छटे भाव में मंगल है सब्तम अश्टम और नवाम भाव खाली दशम भाव में बुद्ध शुक्र और सूरी की यूति है दशम भाव में 11 भाव में केतु है और 12 भाव में आपके इस महीने चंद्रमा र पर चंद्रमा राशी के साब आपना राशी फल देखेंगे तभी सही जानकारी आपको मिल पाएगी अब सबोज आपकी है तो तुला राशी और आपका नाम एक्षर से हैं और आपनी मेश राशी देख रहे हैं तो प्रेडिक्शन सारी उल्टी हो जाएगी तो ये बास चल जाए उसके बारा हमारा वीडियो उस राशी को देख के फॉलो कर सकते हैं और इसमें तमाम जानकारिया आपको देते हैं कि किस महीं ने क्या करना चाहिए क्या नहीं करना है कैसा आपका करियर रहेगा कैसे यल्द रहेगी और धनल आपके कितने योग मनेंगे और फिर में उपाएं भी बताते हैं चले मैं जी यह तो आपने बता देंकि घ्रह नक्षत्रों की स्थिट के बार में भी समझाते यह भी बताए देखें वीडियो देखने से पहरे आपको आपकी राशी का पता होना भी ज़रूरी है तो चलिए आगे बढ़ते हैं इसी के साथ और म आपको अनिद्रा की समस्या से दोचार होना पर सकता है कि चंदरबा नीच के बार में भाव में हैं तो किसी भी चीज़ को लेगे जरूर से जारा सोचेंगे धनुराश्वी वाले समय मविष्य की चिंता में उल्जे रहेंगे और अनिद्रा की शिकार हो सकते हैं या कभी-क अब कहना चाहिए ना कि डिप्रेस भी हो सकते हैं तो इस चीज़ से थोड़ा सा बचना चाहिए छटे भाव में मंगल है तो भी आपको पनी सहीत का थोड़ा ध्यान रखना चाहिए अगर कोई पुरानी बीमारी है तो वह समय ओभर सकती है तो यह महीना थोड़ा सा चलना पड़ेगा धनुराशी वालों को सेहत को लेकर जहां तक मेरा मानना इनके ग्रहने शत्र के अनुसारा परसलाइफ के बात करें तो रिष्टों के मामले में भी यह महीना आप लोगों के लिए क्यों खास है किस तरह आपको अपने स्पाउस के साथ अपने लवर के है आपके और आपके पार्टनर के विच में कोई ना कोई गलत फहमी इसी बात को लेकर वादविवाद हो सकता है तो इसी से बचना चाहिए अगर कोई वादविवाद हो भी रहा है तो इसको मिल बैठके सुझा लिजिए क्योंकि लंबा खेचने से रिष्टों में और दरा भी नहीं है तो वेवाद जीवन में कोई समस्या नहीं रहेगी प्रेम संबंदों में थोड़ी को दिक्कते हैं वाद मिल बैठके सुझा लेंगे तो बहुत चीरी अच्छी रहेंगी वैसे भी धनूराशी वाले मैंने देखा है कि बहुत अच्छे लाइफ पार्टनर अच्छी सफलता के संकेत दे रहा है अगर आप अडमिशन लेना चाह रहे हैं तो एडमिशन भी आपको मिल जाएगा कोई टेस्ट इंटर्व्यू आपका है कोई परिक्षा है तो उसमें भी सफलता निशित मिलेगी बस क्या करना है कि धनूराशी वालों को फोकस करना है अ करना होगा इसके लावा और कोई समस्या नहीं है अब हम चलते हैं कि प्रोफेशन लाइफ में के वर्क फ्रेंटिंग क्या कहता है मेहनत कर रहे हैं लेकिन क्या इनकी मेहनत के अकॉर्डिंग इन अप्रेजल मिल पा रहा है जॉब में या फिर बिजनस में कैसा करेंगे अगर आप नोकरी बदलने की सोच रहे हैं तो उसके लिए भी महीना काफी अच्छा रहेगा दश्वांभाव में सूरिय है कारेक शेत्र में आपको लाब देते हैं तरक्की होगी वैफसाय में भी लाब मिलेगा बिजनस भी आपका अच्छा चलेगा और इस महीने अच्छ सवामी बुद्ध भी बैठा है उच्छ कहों के शुक्र भी है सूरिय भी है और दर गुरु भी है सवराशी के तो केंदर में जब चार-चार घ्रह बैठते हैं तो हमारे काम कारुबार की देश्टिकोंन से बहुत अच्छे रहते हैं प्लस क्या है कि आपके सुख स्राधरो से रही करने की क्या महिना इंकलेशी कि उसके साब भी अच्छिंटे रहेगा ज्योंकि अभी घ्रहों कि सितिन को अच्छे धन ना पिसंगे दे रही है शनी जैसे मार् की हो जाएंगे और बहुत तो इसलिए इनका शनी की दर्श्ची लाब अस्थान वे भी है लाबस्तान में आ रहे हैं 17 तारिक से वह भी अच्छा है तो मैं तो को हूँ कि इनके लिए पूरा महीना ही हो और अच्छा है तो इस महीने का पूरा पूरा फायरा उठाए धन संचे के भी योग बनेंगे पैसा काफी आएगा भी चले अब तर हमने मैंग जी से जाना आपकी हेल्थ के ब शुब सिदी में है राशी के स्वामी बुद्ध भी शुब सिदी में जी नपभे से पिचाण में फीजदी भागे साथ देगा पस इनको करना है कि आप मेहनत करनी है जीतोड मेहनत करें तो निश्वित रूप से लाब भी उतना ही बड़ा मिलेगा जाते जाते उपाय भी उपाय के तोर पे अगर इस महीने आपको किसी भी तरे की कोई हैल्थ इशूज आ रहे हैं तो आप हनुमान चालिसा का नियमित पाट करें मंगलवार की दिन बजरंग बली जी के दर्शन करें मंदिर में जाके उनको बूंदी का लड़ू चढ़ाए विशेशलाब मिलेगा और साथी साथ सोंवार की दिन शिविलिंग पर आपने बेल पत्र चढ़ा के आने हैं शेह चढ़ाना है जिससे आपको हर तरे की परिशानी से छुटकारा मिल जाएगा और मानसिक तनाव से भी आपको बड़ी रहत मिलेगी चलिए तो यह आज हमने महिंग शेमंजी से जाना देहरा धून से कि अक्टूबर का यह महिना धनुराश्य वाले जातकों के लिए यानि कि आप लोगों के लिए क्या कुछ लेकर आ रहा है इसी के साथ मुझे और महिंग जी को दोनों को दीजाए इजाज़त नमस्कार